टॉपिक लेके आया हूँ ये लाइफ के अंदर दो ही तरीके जीवन जीने के हैं या तो जीवन को जी लो या फिर हमेशा रिग्रेट करते रहो कि ये नहीं कर पाया, वो नहीं कर पाया, वो नहीं कर पाया क्योंकि मैं हमेशा एक बात कहता हूँ ये life क्या है? ये life भी एक जगलिंग का गेम है आपने सरकस के अंदर कोई जगलर को देखा होगा कि जो एक संग 5-5 गेंद उचालता है और उसे बैलन्स करता है तो सिर्फ वो जगलर ही 5 गेंद उचाल के बैलन्स करता है ऐसा नहीं है हम सभी के हातों में ये 5 प्रकार के गेंद हैं और हर कोई व्यक्ती जगलर है आपको लगेगा यदि हम भी 5 गेंद उचाल रहे हैं तो वो 5 गेंद कौन सी है? 5 गेंद यदि आपको बताओं तो एक अश्चरिक की बात ये है कि उन 5 गेंदों में से 3 गेंद रबर की है और 2 गेंद कांच की है यदि रबर की गेंद आपके हाथ से छूट जाती है तो नीचे गिर के बाउंस होके वापस आपके हाथ में आती है लेकिन यदि कांच की गेंद एक बार हाथ से फिसल जाती है तो नीचे जाने के बाद वो कभी वापस आ नहीं सकती तो ये पांच गेंद कौन सी हैं जो हम सब अपने हाथों में उचालते रहते हैं सबसे पहले हैं आपका बिजनस आपका व्युसाय वो भी रबर की गेन छूटी फिकर मत करना वापस बाउंस हो के हाथ में आ सकती हैं आपके friend circle वो भी रबर की गेन आपकी property वो भी रबर की गेन एक बार छूटी तो वापस हाथ में आ सकती है लेकिन आपकी health और दूसरा आपकी family ये दोनों है काँच की गेन यदि ये एक बार हाथ से छूट गई फिर इससे संजोना उसे बटोरना उसने इखटा करना बड़ा मुश्किल हो जाता है और हम सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं? वो तीन रबर की गेन संभालने के लिए सबसे पहले ये दो गेन्दों की ही आहूती दे देते हैं सब कुछ पा लिया, सब कुछ इखटा कर लिया, सारी property मिल गई लेकिन भोगने के लिए अपने पास शरीर स्वस्त नहीं रहा और खुशी बाटने के लिए अपना परिवार नहीं रहा, तो फिर वो गेन्दे क्या काम है?